यहीं दोस्तों आप सब लोग को इस बात की जानकारी होगी ही कि 15 अगस 2021 से मुंबई लोकल ट्रेन में जिस किसी भी नागरिक ने कोरोना वैक्सिन के दोनों डोस ले लिए है और 14 दिन हो चुके है दूसरा डोस लेकर तो उस नागरिक को मुंबई लोकल ट्रेन में ट्रैवल क करने की अनुमती मिल रही है मैं आपको यह जानकारी दे देता हूँ कि आप ओफलाइन वेरिफिकेशन कैसे करवा सकते है कि आपने दोनों डोस ले लिए है कोरोना वैक्सिन के ताकि आपको 15 अगस 2021 से लोकल ट्रेन में ट्रैवल करने मिलें जो डोकुमेंट्स लगेंगे व और मुंबई मुनसिपल कोपरेशन के एरिया में अलग-अलग रेलवेस स्टेशन पर हेल्प डेस्ट लगाये गये हैं जहां आप जाकर ओफलाइन वेरिफिकेशन करवा सकते हैं कि आपने कोरोना वैक्सिन के दोनों डोस ले चुके हैं और 15 अगस 2021 से वेरिफिकेशन होने क कि आपके दोनों डोस हो चुके हैं कोरोना वैक्सिन के तो हेल्प डेस्क में जो भी व्यक्तिवेटे रहेंगे वो स्टैम करके दे देंगे कि आपका वेरिफिकेशन हो चुका है तो वो स्टैम्ट कोविड-19 सर्टिफिकेट दिखा कर आप टिकेट विंडो से पास खरीद स कि जिस नागरिकों ने सिर्फ एक ही डोस लिये है कोरोना वैक्सिन के उन्हें अभी तक अनुमती नहीं मिली है 15 अगस 2021 से जो भी नागरिकों ने कोरोना वैक्सिन के दोनों डोस ले लिये है सिर्फ उन्हें ही अनुमती मिली है और एक और कंडिशन ये है कि कोरोना वैक्सि की डिटेल्स अभी तक जारी नहीं की गई है तो अगर जारी की जाती है तो मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कुशिश करूंगा अन्त में मैं बस आप सबसे यही कहूंगा इश्वर अल्ला गौड बगवान आप सब को सलामत रखे आप सब अपना ख्याल रखे सभी को द